ज़ीरो टू वन में पेपाल के को फाउंडर और वेंचर कैपिटलिस्ट पीटर थील कहते हैं कि नई चीज़ें बनाना आर्थिक रूप से लाभ कमाने का सबसे अच्छा तरीका है, साथ ही मानव प्रगति के लिए एकमात्र रास्ता है। हालाँकि आज टेक्नोलॉजी स्थिर हो गई है। हम जो करते हैं या बनाते हैं उसमें से ज़्यादातर वही रहता है जो पहले से बनाया जा चुका है, क्योंकि कुछ नया बनाने की अपेक्षा कॉपी करना आसान है। थील कहते हैं कि कॉपी करना या पहले से बनी चीज़ों को अपडेट करना यह दुनिया को एक से एन की तरफ़ ले जाता है, क्योंकि कुछ पूरी तरह से नया बनाना हमें ज़ीरो से वन तक ले जाता है। थील कहते हैं, बिज़नेस में हर चीज़ एक ही बार होती है। अगला बिल गेट्स ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं बनाएगा, अगले लैरी पेज या सर्जी ब्रिन सर्च इंजन नहीं बनाएगा और अगला Mark Zuckerberg social network site नहीं बनाएगा। अगर आप इन लोगों को कॉपी कर रहे हैं तो आप इनसे कुछ नहीं सीख रहे। ग्रोथ हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल हो सकती है। सफलता की नकल करना हॉरिजॉन्टल प्रोग्रेस के समान है, जो एक से एन तक जाता है। इस तरह के उन्नति को कल्पना करना आसान है क्योंकि यह वर्तमान में पहले से मौजूद है। वर्टिकल प्रोग्रेस के लिए पूरी तरह से कुछ नया करने की आवश्यकता होती है। ज़ीरो से वन तक जाना यह कल्पना करना अधिक कठिन है, क्योंकि हमने इसे पहले कभी नहीं देखा है। इसलिए यह मार्केट में मोनोपोली बनाने में मदद करता है। उदाहरण के लिए, एक कॉपीराइट एक टाइपराइटर के साथ शुरू करना और शो टाइपराइटर का निर्माण करना हॉरिजॉन्टल प्रोग्रेस कुछ नकल करना है। वहीं दूसरी तरफ़ टाइपराइटर के साथ शुरू करना और एक वर्ड प्रोसेसर का निर्माण वर्टिकल प्रोग्रेस कुछ नया बनाना है। टेक्नोलॉजी ज़ीरो से वन तक जा रही है तो यह वर्टिकल प्रोग्रेस है। इसमें कुछ भी नया और बेहतर कुछ भी नया और बेहतर शामिल है, जो सिर्फ़ कंप्यूटर तक सीमित नहीं है। ज़ीरो टू वन बुक से सीखने वाली बातें। बेशक एक मॉडल की नकल करना कुछ नया करने की तुलना में आसान है। वह करना जो हम पहले से ही जानते हैं कि कैसे करना है, दुनिया को एक से एन तक ले जाता है। लेकिन ऐसी ही और रोचक बातें जानकर ज़ीरो टू वन बुक के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक, शेयर, कमेंट करें।